तो दोस्तों एक तो माफ करें थोड़े से टेक्निकल ग्लिच की वज़ा से एक गुज मिनिट की जेर हो गई और मैं बीच-बीच में छीटता रहूँगा मुझे बहुत बरा नसला हो गया है तो पर उसका में कुछ करने हैं तो आज हम बात करने वाले हैं कि शहर क्या होता है और इस मसले पर बात करने का प्रॉवकेशन कुछ यह है कि हमारे हैं कुछ स्मार्ट सिटीज बनाए जा रहे है और नई दिल्ली को भी कुछ नया किया जाने की योजना है तो यह सारी खबरे जब आई तो फिर मैंने कुछ इसकारे में सोचा कुछ आइडिया जिस पर मैं पहले से कुछ दिन से सोच रहा था उसको आई पुट टूगेधर और यह पेपर एक बेंगलोर में एक सेमिनार में पेश किया था तो वो दब इस जपने में वक्त लगेगा लेकिन उसका एक जनरल आईडिया मैं आपको इस बात्चीज में देना चाहता हूँ तो पहली बात तो यह कि शहर क्या होता है इस पे बहुत से लोगों ने काम किया है उसमें जोगरफर्स हैं एकॉनमिस्स हैं एंथ्रोपॉलोजिस्स हैं और बहुत-बहुत सी डेफिनेशन्स दी गई हैं कुछ लोगों ने कहा है कि यह जो कोई आबादी का जो साइज है उसकी बिना की उपर यह तरह होता है कि वो गाओं है या शहर या उस सेटल्मेंट का उस आबादी का अपना साइज क्या है वो छोटा हो तो गाओं और बड़ा हो तो शहर ऐसी कुछ डेफिनेशन्स शुरू में दी गई थी फिर ये बात हुई कि ये शहर जो है वो प्रोडक्शन का सेंटर होता है ट्रेड का सेंटर होता है ट्रांसपोर्ट का सेंटर होता है या ये कि शहरों में एक सेंटरलाइजड एक केंदरी करत एक सिवल एड्मिनिस्टेशन होता है या ये कि वो पुलिटिकल प कुछ पुराने वक्तों की थी जब सिटी स्टेट्स वगारा हुआ करती थी उस वक्त शायद ये डेफिनेशन्स डिवेलप होना शुरू हुई होगी और सेंटरलाइस सिवल अथौरिटी अब तो बहुत सारे गाउं में भी होती है, पंचायत होती है, कुछ इस तरह के इलेक् है, क्योंकि हमारे देश पर खास और से हिंदुस्तान में, तो कुछ बहुत बड़े बड़े गाउं हैं और वह अभी तक गाउं ही है, शेहर नहीं बने हैं, इस मताहिर है, मेरा जो फोकस है वो प्राइमेरिली देली की उपर होगा और देली के आसपास होगा, और देली के जो है, वो शेहर का हिंटर लेंड बन गए हैं, उनमें फैक्टरियां लग जई हैं, यह सब कुछ होने लगा है, तो लेकिन वो शेहर नहीं बने हैं, तो यह हम कैसे डिस्टिंगुश करते हैं, अलग करते हैं कि यह गाउं है और यह शेहर, तो यह सारी चीज़ें जिनका मै यह सब डिफिनेशन्स शेहर के लिए दी गई हैं, लेकिन हमारे हां गाउं हैं, और दिल्ली में तो कुछ गाउं ऐसे हैं, जो अब अर्बनाइज सिटी, अर्बनाइज विलिजिस बन गए हैं, जो आठ सो साल, हजार साल पुराना उनका इतिहास हमको मिलता है, कि जब से व होती हैं, लेकिन शेहर में इसके इलावा की कुछ होता है, और इसके इलावा क्या होता है, वो उसके बारे में हम आज बात करेंगें, मेरा एमानना है कि तीन चीजें बन्यादी शेहर के लिए, जिसमें जो पहली शर्ट है, वो माइगरेशन है, बाहर से लोग आके किसी already existing settlement में रहने लगें, वहाँ settle हो जाएं, वहाँ आबाद हो जाएं, तब वो जो पुराना गाउं है, वो शेहर बनने की तरफ उसकी प्रगती होना शुरू होती है, जब तक बाहर के लोग न रहें, तो वो गाउं ही रहता है, और इसलिए मेरा है मानना है कि गाउं में तो native population होती है, शेहरों की native population नहीं होती है, और जो native population होती है, वो भी migration के बाद जो नई जो शेहर की पहचान बनती है, वो उसका हिस्सा बन जाती है, मिसाल के तोर पे अगर आप देहली से, और ये दिल्ली का जो पूरा इलाका है जिसमें तक्रीबंदों पर उनके लोग रहते हैं, इसमें से अगर आप उन सब को खारिज कर दें, निकाल दें, जो डिल्ली के, डिल्ली जनका आबाई गाउं नहीं था, जो यहां, ऐसे लोगों को अगर आप निकाल दें, तो क्या बचें, देली में जो देली की पुरानी आबादिया हैं, वो देली में जाट बचेंगे, गुजर बचेंगे, सेनी बचेंगे, कुछ पुराने अब्रामन परिवार बचेंगे, कुछ पुराने दलितों के खानदान बचेंगे, और ये सबके सब उन अलग-अलग बिखरे हुए गाउं में रहेंगे, और उन गाउं के अपने स्ट्रक्चर होंगे, शेहर के बीच में जो उची जाती के लोग हैं, वो होंगे, और शेहर की पेरिफरी के उपर, वो लोग होंगे, जिन को हमारे हैं नीची जादिया कहा जाता है, गाउं ऐसे ही बनते हैं, ऐसे ही इसे तरीके से हमारे मुल्क में गाउं होते हैं, शेहर में जो शेहर का पूरा स्ट्रक्चर है, वो ऐसा नहीं होना, वो एक मेरा ख्याल है चीज है जो अलग करती है शहर को और गाहों को दूसरी चीज है जो इसका मैंने अभी जिक्र किया वो माइक्रेशन बाहर के लोगों का आकर बसे रोगा और जब बाहर के लोग आती है तो बाहर से आने वाला हर नया इंतान नया वेक्टी जो आके चेहर में बसता है उस आबादी में बसता है वो अपने साथ कुछ नए क्राफ्ट लेके आता है कुछ नए खाने लेके आता है कुछ खाना पकाने के नए तरीके लेके आता है कुछ मसाले लेके आता है कुछ ऐसी चीज़े लेकर आता है जो उस गाउं में पहले से तो होती भी लेकिन उनका उस तरीते का इस्तमाल नहीं होता लै यह जब बाहर के लोग आके किपी बसते हैं तो वो अपने साथ नई चीजें लेकर आते हैं और यह नई चीजें और जो उस आबादी की पुरानी चीजें हैं वो मिलकर कुछ नया बनाते हैं और इसलिए इसको हम अंग्रेजीम अगर कहें तो यह एक कॉस्मो पॉलेटरनिजम का की ग्रोथ होती है और कॉस्मो पॉलेटरनिजम जो है वो शेहर की पहली शार्ट शेहरों में यह नहीं हो सकता के और अगर किसी शेहर में हो रहा है तो शेहर को सीरिस्क्रिकिरा के बारे में सोचना चाहिए कि वो शेहर से कहीं तुबारा गाउं की तरफ तो नहीं जाती है तो यह एक गंभीर मसला है और शहर की तारीफ के लिए, इसमें एक ये बुनियादी चीज है, कॉस्मोपुलिक्रिव। विविधता, भाषा के स्तर पर, लिबास के स्तर पर, कल्चरल एक्स्पेशन्स के स्तर के उपर, जीवन शैनियों के स्तर के उपर विविधता होनी चाहिए। सब एक सार एक जैसा नहीं होना चाहिए। अगर एक जैसा है, तो वो शहर नहीं है, अलग-अलग गाउं मिलके एक बड़ी आवादी बन रही है। जो सब अपने अपने हर अलाके में लोग अपने गाउं के स्तर पर ही और गाउं की मेंटैलिटी को लेकर अभी तक रह रहे है। इसको अगर हम कोई एक्जामपल देके एक्ष्पेंड करने कोशिक करें तो मेरा ख्याल है कि हम देली को लेकर और मैं क्योंके देली के बारे में मेरा शहर है या मैं बड़ा हुआ हूँ और मैं देली को थोड़ा बहुत समझता हूँ तो मेरा ख्याल है कि अगर हम इसको देली के जो साथ शहर कहलाते हैं उनको लेकि अगर हम देखें तो मेरा ख्याल है जो मैं बात करना चाहरा हूँ वो ज़्यादा आसानी से मैं आपके सामने रख पाऊँगा। ये कहा जाता है कि देली साथ देली में साथ शहर तो इस बात को आगे बढ़ने से पहले उनका साथों का हमें एक लिस्प सूची आपको पता देती हैं सबसे पहली जो अबादी थी वो महरॉली जिसे लाल कोट भी कहते थे और किलाराय के ठोरा भी कहते थे लेकिन इसका पुराना नाम महरॉली उसके बाद और ये राजधानी रहा तोमरों के वक्त में उसके बाद चोहानों के वक्त में और उसके बाद ते रजना के बाद के वक्त में उसके बार खिलजी उते हैं जो दूसरा खिलजी बात्शा था उसने सीरी की स्थापना की वह कहा जाता है कि सीरी दूसरी की देगी थी अब अगर सम्ध्यान से देखे तो सीरी कभी भी शेहर नही良ठी था और ना उसकी रचना शेहर के तरीके से कुई थी वो असल में फौज का कैम्प था मां उसकी सारी फौज अलाउटिन चिलजी की महाँ पर रहा करती थी और उसको पानी की रिक्वाइर्मेंट पूरी करने के लिए हौस खास बनाया गया जहां से यहां पर पानी की सप्लाई होती थी औ आता था कि उसकी सारी फौज एक जगा रहे उसकी फौज का बड़ा हिस्ता ताकि जब भी उसकी जडूरत हो उसे कुटली आसानी से मूफ कर सकी लेकिन वो खुद उस पूरे दोरान महरौली जो पुराना आबादी थी लाल कोट महां पर कर्स्ट्रक्शन करता था और उसने तो मेरा मानना है के राजधानी शेहर तो महरौली ही रहा है उसके बाद तुखलक आए जिनोंने तीन तुखलक बादश्याओं ने तीन राजधानीया बनए तुखलकाबाज, जहाँपना और फिरोजाबाज जिसे हम लोग फिरोश्चा कोटला के नाम से जानते हैं जिसका नाम अभी उसके नाम से एक क्रिक्ट पवेलियन भी है जिसका नाम अब बजल के जटली साथ के नाम पर कर दिया गया हुमाईयों के वक्त में और उतने पुराना किला बनाया उसके बाद राज धानी फिर आगने चली गई और फिर लोटके आई शाह जहां के वक्त में तो शाह जहानाबाद के बाद अंग्रेजों ने 1912 में नई दिल्ली के निर्मान का खाम शुरू किया मेरा यह मानना है कि इन साथ और अगर आपने जिल्ली को जोड़ लें तो आठ राज धानियों में शहर बस दो एक शहर था महरौली और दूसरा शहर था शाधा ये दोनों शहर कैसे बने इन दोनों के शहर बनने की जो पूरी तूरी ब्रकरिया थी वो एक अलग तरीके से दोनों शहर विक्सित हो और इस पे हम थोड़ी देर बात करेंगे और मेरा ख्याल है कि उस से मैं अपनी जो मैं बात आपके कह रहा था कि वो शहर का जो बनियादी इसका कॉस्मोपोलिटन होना जुरूरी तो महराली कैसे शहर बना इसके बारे में बात चीशते हम शुरू में हम महराली बोले जो बात चीशते हम तो जैसा मैंने अभी आपसे अर्श किया कि महराली का जो इलाका है वो तोगर्द और चौहानों के राजाओं, शासकों के ब यहां पर आबादी थी और यह राजभानी की तरह समाल हो रहा था, यह राका और जो तूरजकों का इलाका है यहां पर उन्होंने निर्मान किये, यहीं पर प्रिश्विराज चौहान जब दूसरी बैटल में हारे, तो उसके बाद यहां पर गुलाम शासकों की सबता आई उन्होंने लगभग सौ साल यहां पर राज़ किया, फिर तुखलकों के वक्त में राजभानी यहां से शिफ्ट हो गई, लेकिन यहां पर इस दौरान कुछ और हुआ, जब यह तुखलकों, जब यह खुतुपुदीन अभवक और उसके बाद के जो शासक थे उस वक्त में जब यहां राज़्धानी इस दाती होई, तो यहां बहुत सारे लोग बाहर से आके बसे थे, वैसे इन से पहले भी जो तोमर यहां आके बसे थे, और जो चौहान यहां आके बसे थे, वो भी दिल्ली वाले ने थे, पित्वराज चौहान की तो राज़्धानी असल में एक राखा जो किलाराय पर थहुरा कहलाता है लेकिन उसमें तरह सारा कंस्ट्रक्शन है वो बाद का कंस्ट्रक्शन है क्योंकि हम देखते हैं उसमें अनगर पत्थरों के साथ चूना और येटों के गारे का इस्तमाल किया गया है और चूना और इंटों का गारा हिंदुस्तान में मध्धे एशियाई लोगों के आने के बाद से होना शुरूगा है उसके पहले हम लोग चूना तो इस्तमाल करते थे गारी की तरह थे लेकिन उसमें हम इंटों का चूरा नहीं मिलाते उन दीवार में आपको कई जगा महरावे मिलती हैं और महरावे भी हिंदुस्तान में 1287 से पहले नहीं थी और प्रिश्वी राज चौहान 1192 में हार रहे हैं तो ये जो निर्माण को ला है ये निर्माण मध्धे एशिया के लोगों के आने के बाद यहां होता है जिसमें निर्माण की ये टिकनीक इस्तमाल होती है अंगर पत्थरों का इस्तमाल गारे और मलवे के मिला कर किया जाने वाला तरस्ट्रक्चा ये एक चीज़ है जो मध्धे एशिया के लोगों कि लेकिया है उसे पकाना परता है उसे पकाने के लिए चूने की भट्टियों और चूने की भट्टियों में जो आग लगाई जाती है उसका टेंपरेचर जब तक एक हजार डिगरी सेंटीग्रेड तक न हो जाए जब तक जो रौ लाइम स्टोन होता है वो तूटके ऐसा चूना नहीं बन्ता है जिसको नहीं बनता हिसको हम थन्स्ट्रक्शन में इस्तमाल पर्टे में तो यह चूने की भट्टियों में उसके साथ साथ kilometers इस निर्मान में इीटों का गारा इस्तमाल जाए तो ईिटें पकाने के लिए भटे बनती हैं यह दो नई चीजें उस्तर भारत में दिल हिंक फंद्रिय, हिंद्रब्रे में मध्दियें प् belang में बनातों across the world., कि वाम इसमारा में बनाएं वाले तो फेरा पनाने वाले आ. छो इसम 42 काम वोन व होगा वillar वोग दो पनाती वह र्लब में बनातों मीद्दिय के लिचनौने बना रोसु है। और उसके बाद यहां के लोगों ने ये सारे तरीके उन से सीखे हो जो दूसरा जो स्लेफ किंग था शमसुदीन अलतमश उसके समय उसके वक्त में एक बहुत बड़े सूफी दिल ली आए जो खुत्रबदीन बक्तियारकापी जनका नाम था और जो अजमेर के जो सूफी है उनके शिश्य थे और उनके उत्रा बिकारी थे और वो दिल्ली में आके महरौली में रहने लगे और जिस इलाखे में वो रहते थे उस इलाखे को मेरे बच्पन तक कुत्व साहब कहा जाता था जैसे जहां निजाम उद्दीन रहते थे उस इलाखे को निजाम उद्दीन कह नाथ राइस करके थे उनके मरने के बारि को महीं पर उनके उनको झबाया जाता था उनके लास्ट राइस क्ये जाते थे और वो इन्हीerm हो जाता था तो यह ईलाका। कुतुप साहब के नाम से मशूर हुआ। अब राजधानी तो खिल्जीयों के समय में यहां से चली ले। लेकिन क्योंके कुतुपुदीन बख्तियारका की यहां रहे और जब उनकी बृत्ती हुई तो उनको वहीं दबनाया गया तो उनके मसार के आसपास वहां पे उनकी दर वहां पर उनकी एक आबादी वहां पर बसे। कुतुपुदीन बख्तियारका की को दिल्ली का पेटरन सेंट माना जाता है। और इसलिए हर साल उनके जिस दिन उनकी डेथ हुई थी और जिस दिन वो पैदा हुए थे यहां पर दो बड़े मेले लगते और उसमें लोग कंपूर दूर से आयाका। अब आप लोग अगर कभी किसी सूठी दर्गा पे गये हो या बनारफ गये हो। इलाबाद गये हो। इलाबाद का वो इस्ता, जो पुरानी आबादी है जो प्रयाग राज गयानाता है, संगम वहां गये हो। या आयोध्या गए हो, या किसी भी ऐची जगा गए हो, जहां पर कोई किसी भी रेलिजन की बड़ी श्राइन होती है, तो वहां कुछ खास दिनों में मेले लगते हैं, हाजारों लोग उन मेलों में आते हैं, और वो जो कुछ उनको चाहिए होता है एक तो श्राइन पर ओफर करने के लिए, चड़ाने के लिए, भेड़ देने के लिए, और उसके इलावा उनकी अपनी ज़रूरत जो होती है, वो कहां रहेंगे, क्या खाएंगे, इस सब के लिए बहुत सारी दुकाने खुलती हैं, तो निजम الدین में ये सब कसब बढ़ने लगा और लगातार होता रह इसके बावजूद के राइधानी अब महरौली नहीं की, और तेर्वी शताब्दी से और आज तक महरौली के इलाके में, जो पूरा इलाका महरौली का है, उसमें लगातार कंस्ट्रक्शन होते रहें, निर्मान होते रहें, और इन छे साथ सौ सालों में तरहा तरहा के आए और यहां पर बसे, मैंने आप से अर्ट किया था कि अलाओदीन खिलजी के समय में, यही इलाका उसके राइधानी की तरह हुआ बरता है, हमें इतिहार से पार जलता है, और उसमें प्रोफेसर एरवान अभीब का बहुत बड़ा काम है, कि अलाओदीन खिलजी के वक्त में, वो हर साल अपने पौजीयों को, अपने अफसरों को, अपने नोबल्स को, अपने जो बड़े-बड़े उसके पौजी अफसर होते थे, और जो विदेशी महमान उसके हां आया करते थे, अम्बैसिडर्स आते थे दूसरे देशों से, उन सब को वो रोब्स पिया करता जो रोब्स बेडिवल पीरेड में पहनी जाती थी, और ये रोब्स तरहा तरहा की होती थी, ये कॉर्टन की होती थी, सिल्क की होती थी, कॉर्टन और सिल्क के मिक्सर की होती थी, सिल्क और सिल्वर थ्रेड की, सिल्क और बोल्ड थ्रेड की, जिसे अतलस कहते थे, परेखे स्टोन जड़े होते थे, इनके साथ-साथ लोगों को पगणिया दी जाती है, जिसे दस्तार कहते हैं, जुम्बे, दस्तार और पैराहन ये दिये जाते हैं, ये कश्मीर में जो फिरन पहनते हैं, वो इसी पैराहन का विगड़ा हुआ रूप है, तो ये इसके साथ-स उनको और बहुत सारे प्रेसेंट दिये जाते हैं, जिसमें मिसाल के तौर पर तलवारे हुए थी, जो पौजी अपसनों को दी जाती थी, या शेहदादों को दी जाती थी, जो उसका सकसर होने वाला है, उसका बेटा, बतीजा, उनको दी जाती थी, जो पहार से मेमान आते ये कपड़े, ये दस्तार, ये बहुत बड़े-बड़े कारहाने थे और उन कारहानों में सैक्णों, अगारों नहीं तो सैक्णों मंदूर कारीगर काम करते थे, उसमें दर्जी होते थे, उसमें कपड़े काटने वाले होते थे, उसमें कड़ाई करने वाले होते थे, उसमें तलवारे बनाने वाले खंजर बनाने वाले ये सब काथ आने थे इनए बहुत सारी चीजें ऐसी थी जो मध्धे इविया के लोग अपने साथ माई रहा है। बहुत सारी नई तर्किवे थी जो पुराने जो हंदुस्तान में जो कीदे थी उनके साथ मिलके नया को छोने लगा तलवारों के अंदर सोने का तलवारों में खुदाई करके उसमें सोने का पानी बढ़ा जाने लगा उसकी उपर टेक्स लिखा जाने लगा ये सबका सब जो था ये जो बाहर के लोग आए थे जिसमें एरान के लोग थे, आनिस्तान के लोग थे, पश्टो बोलने वाले थे, पक्तून बोलने वाले थे, दरी बोलने वाले थे, फार्सी बोलने वाले थे, तुर्की बोलने वाले थे, और उस्बेक बोलने वाले थे, और यहां उस्बेक आए, ताजिक आए, एरानी आए, ये सब लोग आके यहां रहे ने लेुए इन सब लोगों की रहने ले ले और इने कार्वाणों में काम करते थे, जो दरबार में काम करते थे, जो छोटे बड़े ओधों पे काम करते थे और इसके साथ साल सूफी की दरगाहों की उपर जो उनके भग थे जो उनके मुरीद थे वो आया करते थे और वो भी दूर दूर से आते थे तो आप इमेजिन कीजिए कि ये सब का सब सैपनों साल वहां पर होता रहा है और ये जो सब का सब था इससे वो कॉस्मो पॉलेटन करेक्टर डेवेलप गवा इसकी बाद मैं आप से करूँ और विसाल के तोर पे तंदूर का जो रोटी पकती है वो तंदूर मध्षया के दो हम लेटे लगए उन लोगों का खाना आम तौर की ऊपर तंदूर में पका हुआ खाना होता था सीख के उपर वो मीट के पीसे को मेरिनेट करके और सीख में लगाके तंदूर में उता दिया करते थे और वो वहाँ पर जैसे बारपित्यू करते हैं वैसे तंदूर में पकाया जाता था और वो खाया करते थे खमीरी रोटी जिसमें इस्ट होता है और वो सॉफ्ट होती है ये भी मद्दे एशिया से हमारे पास आया और ये खाना पकाने का तरीका और जो हिंदुस्तानी खाना पकाने का तरीका था जिसमें हम भुनाई करते हैं यह दोनों चीजें मिक्स होके एक नए तरीके का ठाना बना शुरुँगा जो बाद में विक्सित होके जिसे आज हम मुखलई के ते हैं जाला के वो मुगलई नहीं है, उसे मुगलिया कहना चाहिए, लेकिन वो जो जो या दो से जादा अलग अलग पकाने, खाना पकाने के तरी एक जड़ा आकर मिले थे, और उसके बाद मिलने के बाद कुछ नई चीज़ें उससे निकली, ये सारी सारी प्रोसेर हुए है, ये इ जगह रहने ने, कुछ वो थे जो सूफी, कुटबुतीन बख्तियार काकी के मजार सिंगा संबन था, और वो वहां के मुरीद थे, वही रहते थे, उसके केर टेकर्स थे, या वहां पढ़ाते थे, वहां स्कूल थे, मदर्से थे, उनको चलाते थे, और वो लोग थे, जो य करने वाले थे, फौजी थे, बजार में दुकाने चलाने वाले थे, ये सब के सब मिल कर, वो एक मिली जूली एक संस्कृती का विकास कर रहे थे, जिसमें जो भी आता था, वो यहां का, धीरे धीरे यहां की भाशा जो विक्सित हो रही थी, उसमें अपनी बातचीत करने ल जो डेली के आसपास की जबान थी और ये जबान जो मत्देशिया के आने वारे लोग अपने साथ जबाने में के आए, वो सब मिक्स होके एक नई जबान बनना चलिए हुई, इसको हम हिंदवी कहते थे, या देल्मी कहते थे, या जबाने देली कहते थे, ये यहां पर इनकी दर्गा के बाद इन इलागों में ये जबान विक्सित होना शुए है, ये जबान का आगे क्या हुआ, एक अलब कहानी है, उस पर फिर कभी बाद को हम पहले बात कर चुके हैं, लेकिन ये सब कर सब इस इलागे में हो रहा है, उसके बाद राइधानी जबाने आपको को बताया कि यहां से शिफ्ट होगा, वो अकलगाबाद चली गई, यहां पना में चली गई, जो आएटी के सामने जो विजय मंदल का इलागा है, वहां पर मुहमद बिन दुखलत ने राइधानी बनाई, फिर उपनी राइधानी को दौलताबाद ले गया, फिर वापस ले लेकिन कुस्तुत दीन बक्तिया चाहती है, महरौली की इंपॉर्टन्स नहीं हादाए, एक विश्वास था लोगों में, जो बक्तिया काकी के फॉलोर्स थे, उनको वेनरेट करते थे, यह विश्वास था, यह यकीन था, कि अगर आप उनके मजाग के आफ़ पास दफन हो, तो आपको स्वर्ग में जगा देए, यह ऐसा ही है, जैसे लोगों का मानना है, अगर आप जाके बनारस में आप की बिद्टी वो तो आप स्वर्ग जाएंगे, तो यहाँ यह था कि सूफी के मजाग के पास अगर आप दफन हो जाएं क्योंकि सूफी दूर भख्वान ज़रूर स्वर्ग में जाएंगे ज़रूर जन्नत में जाएंगे, वो लोगों का भला करते थे, सबसे प्यार और मुहबत से रहने की आइसे लोगों से बात करते थे, और सब का भला चाहते थे, और सुछ अगल की लाव एंड पीस अमंग तो अगर आप उनके पास, उनके मदार के आजपास, आप भी दपन हो गए, तो जिस दिन जब प्रिले आएगा और उसके बाद सब दुबारा जिन्दा होंगे, ये माना जाता है मुस्मुमा मान में, एसाइयों में और यहूदियों में, कि प्रिले के बाद जो कुछ कभी भी जिन्दा राएं, वो सब के सब लोग दोबारा जिन्दा होंगे, और फिर उनका हिसाब किताब करके फैसला किया जाएगा, कौन सोर जाएगा, कौन जन्नत में जाएगा, कौन दोजफ में जाएगा, तो वो लोग, अगर सूफी के मदार के पास रफन होंगे, तो उनका एक चांस होगा कि वो जिन्नत में बुष जाए, बड़े साथ के साथ साथ, ऐसा यकीन था लगोगा, तो और उस जगह को पवित्र समझा जाता था, जहां पर सूफी का मजा रहो, तो पवित्र जगह में लोगत ने आपको दफनाने की कोशिद अगा, यह मैंने किस्ता आपको इस तो इसलिए आप जाएंगे जहां बहुत सारी कपरें आपके महरुली के पूरे अलाके में कपरें हैं, और लोग आते थे, कुछ पुछ दिन बक्तिया का चाहिए, और क्यूंके यहां पर सैपनों हजारों लोग हर साल आया करते थे, तो जो दिल्ली के कोट में, और जब कोट के आया, और सारे वक्त में जो पैसे वाले मालदार लोग थे, वो इस इलाके में जो यात्री आते थे, तीर थे यात्री जिनको आप कहे लिए, उनके, उनकी सुविधा के लिए यहां पर कंस्ट्रक्शन दर्वाते थे, तो यहां बावलिया बनी, यहां कुए बने, य जिर्मान कला में जो नई नई चीजें मत्येकिया से आ रहेंगी, वो सब आपको यहां देखने को मीटी है, तो यह सब का सब हो रहा है, और वो मिली जूली संस्कती जिसको हम अब गंगा जमनी सब्वेता कहते हैं, गंगा जमनी टडिजन कहते हैं, हिंदुस्तान की पैचा जिसको हम कहते हैं, वो इस तरीखे से अलग-अलग जहां के लोगों के आके, मिलके, एक साथ रहने से लिखते ही, और उसके बहुत सारे सेंटर थे, जिनमें दिल्ली एक इंपोर्टन सेंटर था, जो महरौली करे रहा था, तो यह एक प्रोसेस थी, जिसके अंदर महरौली एक मल्तिकल्चरल, मल्तिलिंग्वल एक सेंटर बना और धीरे धीरे इसका एक कॉस्मोपोलेटन करेक्टर बना। फिर राजधानी आग्रा चली लेकिन राजधानी के आग्रा जाने के बावजूद दिल्ली एक ट्विन सिटी की तरह रही और जितने भी मुगल बादशा थे वो लगातार दिल्ली आते थे मायोत औखेज्धानी दिल्ली दे ही आयाा था कबड़्र रेगुलरली आता था और उन रिजाम-दिन की शुराइण पर जाया करता था और इन सुफियों की शुराइण की उपर वो जाया करते थे इंको पैट्रिनाईश करते थे और फिर शाजहां तो ये एक connection बना रहा और ये mixing की जो process थी वो लगातार चलती रही रही शाजहां राइधानी दिन्दी के लिए अकबर के वक्त से राइधानी आग रहा थी अकबर के वक्त में जहांगीर के वक्त में और शाजहां के रूल के पहले आधे हिस्से से ज्जादा समय में राइधानी आग रगा थी थी शाजहांने निया शेहर बनाने का प्रसला किया और इसने शाजहांजांबाद बनाया अग शाजहांजांबाद उस तरिके से एक एक इंट रख़ के धीरे धीरे विट्सित नहीं दुआ जैसे मैरॉली विट्सित है जैसे लालफोर विष्टित है एक बनी बनाईा शेहरी आपादी आगरे से उतके दिल है एक बड़ा शेहर बनाया गया उसमें खिला बनाया गया अर्टिले के साथ जो सारे नोबल थे उन्होंने अपने अपने घर बनाए बासार बनाए गए जो सब्सक्र बड़ा बजार था जिसे आजकर हम चान्दी चौक कहते हैं वो शाजहा की बड़ी बेटी जहानारा ने बनाया उसके बेटे ने अपनी लाइबरेडी और अपना धर उस अलाके हम बनाया जहां आजकल अम्बेटकल यूनिवर्सिटी है एक उसकी बेगम ने मस्जिद बनाई एक और बेगम ने एक और मस्जिद बनाई तीसरी बेगम ने एक और मस्जिद बनाई उसकी एक बुवा थी जिन 1649 के इंदर इसका फाउंडेशन रखी गई, बुनियाद रखी गई और 1649 में शेहर का विदिवर उन्गाटन दुगा। शाजहा के साथ बहुत सारे लोग आगरे से दिल्ली आगए, वो सब लोग जिनका थालोग हुए। कोट के था, जर्वार से था बुदिल्ली आगए। जैसे जब अंग्रेस राजधानी कलकते दिल्ले लेके आए थे, तो कलकते से बहुत सारे ऑफिस की बीरोफियसी में बहुत सारे बंगॉली रोथे और एक लाज स्केल मूवमेंट बंगॉलियों की दिल्दी में हुई 1912 जब कश्मीरी गेज में पहली काड़ी बादी बनी और कश्मीरीयों के आबादी बनी चांदी चौक में डॉक्टर एच्छी से इनका खुला और ये सबको सब जैसे 1912 में हुआ ऐसा ही 1660 पारेश में बनी जो ब और वो इसलिए हुई क्यूंके बहुत सारे पुराने डॉक्यमेंट जो खात्तौर से मंदिरों के ओर्नर्शिप के बारे में डॉक्यमेंट थे वो संस्क्रिप में थे और कश्मीरी पंडितों का एक बड़ा हिस्सा ऐसा था जिन्होंने बहुत जल्दी फार्सी सीखी जैसे सिंध में एक बड़ा एरिया था जहां पे लोगोंने फार्सी सीखी थी बहुत सारे मुलतानी लोग थे जिन्होंने फार्सी पड़ी थी और यूपी में बहुत सारे क तो कायस्तों की, कश्मीरियों की, मुल्तानियों की, सिंधियों की, वो लोग जो हागरे के कोट में थे, वो सबके सब दिल्ली शिफ्ट हुए और बहुत सारे कश्मीरी पंडे कश्मीर से दिल्ली शिफ्ट हुए जिसमें पंडे जवालन नहरू के का परिवार था, जो हकसर प पार फे पन्ड़ी नेहरू स सुह कहले था तै पन्ड़नमों कि सेट वो उनका नाम बनसिधर कॉल था और वो 1857 में दिल्ली के कोज़वा थे, उनके बेटे थे, मोदिलाल नेटो, तो ये सब लोग दिल्ली आये, और इसके साथ, वो सारी की सारी, उनकी अपनी भाशाएं, संसेतियां, खाने के तरिये, वो सब के सब दिल्ली में मिक्स हुए, तो ये, ये पूरी की प्रोसेस थी, और ये प्रोसेस शाजाहनाबाद में तीन साथ थी, और अंग्रेजों के आने के बाद भी, जब वो राजहनी को आगरा ले गए तब, कलकता ले गए तब भी, और उसके 53 साल के बाद जब वो फिर लोटके आए, तो शहर शाजाहनाबाद थी, नई दिल्ली सिर्फ एनी ऐस की जगह की जहां पर लोग काम करेंगा, नई दिल्ली में कोई रहता नहीं, खैर उसके बारे में दो मिनट के बाद बात करेंगे, तो ये 300 साल का वक्त, 1648 से 1748, 1848, 1949, और 1857, ये तो 1640 से 200 बरस के ऊपर ये, और उसके बाद का भी, समय जितमें, डेली शेहर की तरह काइम रहा, बड़ा रहा, होता रहा, इसके बाद जूद के वो राजधानी नहीं रहा था, ठीक ऐसे ही, जैसे महरौली लगातार बसता रहा, वहां कर तक्ष्यम होता रहा, लोग आके बसते रहे, इसके बाद जूद के वो राजधानी नह और यह आपको दुनिया भर के तमाम शेहरों में पामन मिलेगी, जो शेहर है, उनमें large scale के उपर migration होगी, तरहा तरहा के नए professions आएंगे, नए languages, नए cultural practices, नए खाने, नए लिवास, नए trades, नए technology वो आएगी, और वो फिर सेकड़ों साल के इंदर विक्सित होके एक नया trade होगी, commerce होगी, और ये और नए चीज़ें जुद्सित होगी, ये बुनियादी चीज़ें, शेहरों के अंदर production होगा, शेहरों में कारिगर होगे, मजदूर होगे, मेहनत करने वाले होगे, इन सब के बगएर शेहर नहीं बगए, और अब हमारा समय खतम हो रहा है, तो मैं दो-चार मिनिट में आपको यह और बता दूँ कि मैं क्यों कहता हूँ कि नई दिल्ली शेहर में, नई दिल्ली इसलिए शेहर नहीं है, कि इस शेहर में कोई working class, इस शेहर में कुछ produce नहीं है, ये शेहर सिर्फ इसलिए बना था, कि इसमें साहब लोग रहेंगे, और वो सार ये साहब लोग अंग्रिजों के वक्त में भी और आज भी सिर्फ transferable jobs पे हैं, वो यहां post होके आते हैं और वो अपना tenure खतम करके वापर चले जाते हैं, नई दिल्ली में कोई रहता नहीं, नई दिल्ली में government employees रहते हैं, जो सब transferable jobs के उपर होते हैं, डटायर होते हैं, प्र आते हैं, जो इन साहब लोगों के घरों में काम करने बादे हैं, एक साहब चला जाता है, दूसरे साहब आ याते हैं, वो नहीं धर में रहते हैं, खाना पताते हैं, पताईटाथाएं, उन्थासला था हैं, नई दिल्ली में एक भी मन्टी हैं, हर शहर के अपने educational institutes हैं, युनस्तियां जो दिली में हैं वो पुराने दिली में हैं या उन नए अलाकों में बनी हैं जो नए दिली के बाहर 1947 के बाद देशे हैं. हर शहर का अपना एक खाना होता है, हर शहर का अपना एक संगीत होता है, अपनी एक संस्क्रिटी होता है. जो दिल्ली के पास है, जो महरावली के पास थी लेकिन अब वो तूट गई है, बिखर गई है, 47 के बाद जो हालात हुए उसके अंदर, लेकिन ये बुनियादी चीजे हैं जो शहर को शहर बाता है, और नई दिल्ली में इन में से कुछ भी नहीं, और अब ये कोशिच की जा स्मार्ट सिटी बनाने का आइडिया है, वो ऐसा है कि वो एक वाटर टाइट कंपार्टमेंट होंगे, जैसा एक साइबर सिटी बनेगा, वह सिर्फ इलेक्ट्रोनिक आइटी इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोग होंगे, जो वहां बैटके प्रोग्राम लिखेंगे, ज वो वहां रहेंगे, तेकिन वो जो खाना खाते हैं, वो कहां से आएगा, उसकी खेती कहा होगी, वो शेहर में नहीं होगी, जो कपड़े वो पहनते हैं, वो बाहर बने जाएगे, जिन कार में वो ड्राइब परेंगे, वो बाहर बनेगे, जहां पर कोई वर्किंग क्लास न मंडी नहीं होगी, यहां कुछ पैदा नहीं होगी, यहां सिरफ एक तरह का काम करनेवाए लोग होंगे और बाकी तमाम लोग जो यह संबख करते हैं कि वो अपने आफिस में बेट के काम करते रहें, वो सब लोग उनको शेहर में बुसने की जाने जाने हैं यह स्मार्ट सिटी का आइडिया है ऐसा ही कुछ नई दिल्ली के साथ अब किया जाने वाला है जो कुछ नई दिल्ली में बना हुआ है उस सब को तोड़के कुछ एक नया बनाने का आइडिया है वो नया क्यों बनाया जा रहा है, उसकी कोई लोजिक नहीं, लेकिन बनाया इसलिए जा रहा है, क्योंकि जो हमारे जेश पे आजकल राज कर रहे हैं, उनका यह ख्याल है कि यह बिलने हैं पुरानी होते। नॉर्ट ब्लॉक, साउस ब्लॉक, राष्टती भवन, पार्लिमेंट हाउस, क्रिशी भवन, उद्योग भवन, यह सब के सब तोड़ के कुछ नया बनाया जाएगा, क्यों बनाया जाएगा, उसकी क्या जरूरत है, इस शहर के बीच में जो सिर्फ वो जगा थी, जो खुली ज सकते थे, अब उन वहाँ पर मल्टी स्टोरी बीडिंगे बनेगी, ऑफिसे बनेगी, प्रधानमंत्री का नया घर बनेगी, इसके बावजूद के सारे टाउंट पैनर्स ने, सारे एंवाइरमेंटलिस्ट ने, सैक्णों, ब्योरोक्रेट्स ने, सीनियर ब्योरोक्रेट्स न हो रहा है, इस सवाल को मैं इसलिए रेज कर रहा हूं, क्योंकि ये जो हिस्टॉरिकली दुनिया भर में जिस तरीके से शेहर विक्सित हुए हैं और उन्होंने अपनी पहचाने बनाई हैं, वो सबका सब खतम किया जा रहा है, ये जो कोशिश है, ये इतिहास विरूद ही है और इससे शेहर नहीं बनेगे, इससे वर्क स्टेशन बनेगे, जिन में न अपनी कोई आत्मा होगी, न जिन में जिन्दा इंसान सांस लेगा। मुझे बुनियादी तोर पर ये ही कहना था, अब अगर कुछ सवाल अगर आपके हो, तो हम अगले जस मिनट में इस सवाल बेता हैं। राहुल पुझा पती पूछ रहे हैं कि शेहरी करण का पैमाना मूल निवासियों के विकास से होता है, या फिर इसके लिए प्रवासियों का आना जरूरी होता है, जैसा आपने बता हैं। देखे, मैं ये, मैंने शुरू में कह दिया था कि शेहर में मूल निवासियों नहीं होता है। मूल निवासियों सिरफ गाओं में होता है। और शेहर जब ही शेहर बनता है, जब वो सब लोग जो मिलके शेहर बनाते हैं, उन सब की जरूरतों का ध्यान रखा जाए। वो इलाका जिसे आज हम देखे ली कहते हैं, इसके जो मूल निवासियों जो यहां सैकड़ों साल से, हजारों साल से जाय गए है। जो यहां खेती किया करते ही वो अब सब खेती तो नहीं करते हैं, उनमें सब कोई भी खेती ये शहर अपने आपको शहर कह सकता है, इनको शहर से बाहर रखके और केवल नई दिल्ली को शहर की तरफ पेश करके आप शहर नहीं बना रहे हैं, आप एक टापू बना रहे हैं, सम्रिद्धी का एक टापू बना रहे हैं, जिसके चारों तरफ स्लम्ज हैं, ये शहर नहीं है यह रादिका खन्ना पूछ रही है कि जब यह कुछ हो रहा था दिल्ली में और दिल्ली कॉस्मोपलिटन हो रही थी क्योंके लोग रशा से आ रहे हैं तो वेस्ट योरप बगारा में क्या हो रहा था यह रादिका खन्ना पूछ रही है कि जब यह कुछ हो रहा था दिल्ली में और दिल्ली कॉस्मोपलिटन हो रही थी क्योंके लोग रशा से आ रहे थे तो वेस्ट योरप बगारा में क्या हो रहा था इस्पेन में रोम में नौर्जन अप्रिकार बिकॉस्ज दे अलसो एफ सम्पनेक्शन सूफिजम तो देखिए बहुत अच्छा एक मिसाल है अगर आप चार्ल्स डिकन्स के नौबल पढ़ें इंग्लेंड के बारे में ये वो वक्त है जब इंग्लेंड में अर्बनाइजेशन बड़े स्केल पर हो रहा है उसमत आप देखिए कि गाओं के लोग कैसे शहरों में जा रहे हैं। और शहरों में गाओं के लोगों का क्या हो रहा है। यह प्रोसेस अर्भनाइजेशन की जो प्रोसेस है, वो जो industrial revolution के साथ जो urbanization हुआ है वो एक अलग process है और जो medieval cities बनी हैं वो process अलग है लेकिन जो सूफियों का तालुक है वो Spain में, Rome में वो वहाँ सूफियों का इसना तालुक नहीं है वो जो वहाँ जो Spain की उपर मुसल्मानों का राज हो गया था तो वो Islamic influence वहाँ पर है वो वहाँ पर सूफियों कितना है वो टर्की में तो है लेकिन सूफियों में और वहाँ पर सूफियों का को इतना जादा influence मुझको नदर नहीं आता लेकिन अब आपने यह सवाल उठाया है तो मैं इसको investigate करूँगा थोड़ा बस पढ़ूँगा देखूँगा क्या होता है खानत वकील ने कहा है कि अमीर खुस्रो इस अलसो multicultural absolutely अमीर खुस्रो ने अपने बारे में लिखा था कि मैं तुर्क हिंदुस्तानी हूँ क्योंकि उनके फादर टर्किश थे और उनकी मां हिंदुस्तानी तो अमीर खुस्रो में तो यह जो Central Asian Cultural Tradition है और जो South Asian Cultural Tradition है वो दोनों मिलके इतनी खुबसूर्ती से एक होते हैं तो आपने खबवाली दुरूर सुनी होगी बहुत कठेने डगरपन घरटकी ला भरलाओं जा भरलाओं में मदवा से मटकी तो यह मटकी में पानी भरने का जो भरके लाने का जो Tradition है वो तो राधा उक्रिशन के सारे फिस्तों में है और यह अपने सूफी पीर की के प्रेम में जो वो कविता कर रहे हैं यह उसमें वो Tradition है तो वो तो बिल्कुल सीधा अनुए खुसरों में तो यह दोनो Tradition है मिलके इतने खुसरत होके सामने आए हैं जिससे अबाली पैदा हुई है जिसका कोई जवाब नहीं है अप्षयत अगरवाल कूछ रहे हैं अगर आपने वो बनाना शुरू कर दिया तो जो आपकी सारी Cultural Roots है जो Cultural Mooring है हमारी वो Destroy हो जाएंगी और जो Globalization की सारी बातचीत है उसमें असल में क्या होता है हम Atomize हो रहे हैं आपने देखा है लोगोंने बातचीत करना बंद कर दिया है एक कमरे में दस लोग बैठे होंगा सब अपने इपने सेलफोन लगे होते हैं तो ये Globalization ये लोगों को घटा नहीं कर रहे हैं लोगों को बहुत छोटे छोटे cells में जैसे इसलिए इसके लिए Atomization का लवस्तमाल किया जाता है छोटी छोटी independent units में break कर रहा है और वो सब के सब उस एक internet से जोड़े हुए हैं जिसको कोई एक multinational कंट्रोल कर रहा है तो ये जो आपकी अपनी जो roots थी उन सब से कटके और आप एक उस multinational के फैलाए हुए network का फिस्सा बन जाते हैं तो globalization में अब जो हो रहा है अभी coronavirus के नतीजे के तौर पे हमको लग रहा है कि इस जब तक या खतम होगा तो उसके बाद globalization क्या शकल लेगा कहना मुश्किल है लेकिन ये तो तैह है कि हम लोगों को अपनी जो हमारी cultural और जो हमारी तांस्कितिक जो हमारी roots है उनको अगर हम जब तक उनको अगर हम totally छोड़ देंगे और सिर्फ हम globalized world का हिस्सा बन जाएंगे तो फिर हमारे लिए अपने आप से बात करना अपने आप को पहचानना ये समझना के हम कौन है ये बड़ा मुश्किल हो जाएगा और हम तो खैर इस दोर से गुज़र रहे हैं तो गुज़र जाएंगे लेकिन हमारे आने वाली प्रीडियां हमारी संस्थिती से बिलकुल करते हैं रोहन नौटियाल पूछ रहे हैं कि क्या ये एक अपने ग्रेंड प्लैंस के लिए ये नई दिल्ली के बारें बात हो रही है नई जगा कुछ नहीं कर सकते हैं अगर कुछ नया बनाना नहीं है तो मेरा ह्याल है कि ये नई जगा बना लेना चाहिए ये बिल्डिंग है जो हमारे आजाद हिंदुस्तान की पहचान है इनको क्यों तोड़ा जा नया कुछ बनाने के लिए पुराना क्यों तोड़ा जा और वो ऐसा भी नहीं कि वो गिर रहा हो मतलब अगर वो बिल्कुल ध्वास्वोनी की इस्तिती में है उसकी दिवारे बैट रही है गुंबट तूट गए है मिनारे गिर रही है तो आप बना लीजे ये तो 1931 में तो उनका उठ्धाटन हुआ था अभी तो उनके 100 साल भी पूरे नहीं हुए कैनाट प्लेस को तो आप में पूरे के पूरे को दोबारा रिपेर कर दिया इनकी भी देखभाल कर दीजिए इनको मेंटेन कीजिए अभी मेरे पास समय नहीं है वरना मैं आपको पता था कि फ्रेंच पार्लिमेंट बिटिश पा नहीं मिल दिने हैं और ये तीनों देश हमसे बहुत जादा समरिद्ध हैं हमसे बहुत जादा डिवेलप्ट हैं वो तो नहीं अपनी पार्लिमेंट बिल्डिंगों को तोड़ा है तो और खास्तोर पे आज कल ये 20,000 क्रोड रुपए जो इस नए शेयर को बनाने के लिए अ अभी ये लोग जो सड़कों पे भूके मर रहे हैं जो अपने गाउं जाना चाते हैं क्योंकि उनकी फैक्टरियां बंद हो गई हैं क्योंकि वो सड़कों में हैं और लाइनों में खड़े हो के खाना माग रहे हैं जिन में एक खाना मिल रहा है और कुछ सेक्ड़ों मील पै मजदूर जो हैं इनकी तनखाहें देने का इस दोरान का कुछ इन्जाम कीज़े बजाए इसके के आप ये निया निर्मान करें जी असरत साथ बिलकुल ये सूफीजम का जो इन्फ्लूएंस है मरोको में और बर्बर कल्चर में मैं थोड़ा बहुत उससे वाकिव हूँ मैं मुरोको में काफी समय गूंग के आया हूँ और हमारे गाइड बर-बर थे तो मैंने ठीक ठाक उनके साथ गूमायों में बहुत सारी श्राइन्स में गया हूँ यह सही बात है यहतियासिक धरोणों को बचाने के लिए क्या किया जाता है यह कान चंद वकीत पूछ रहे हैं इसके बारे में लंबी बातकीत करनी पड़ेगी इसका दो मिनट में तो हल नहीं है लेकिन एक मैं आपको बता दू कि कम से कम जो जितना पैसा हम यह तयासिक धरोवर को बचाने के लिए हमारे बज़त में रखा जाता है उसका कम से कम पांच गुना दरगुना दो मुना चाहता है दिल्ली में दो हजार लिस्टिड मॉनिट स्ट्रक्चर्ट हैं और उसमें से दो सो केवल प्रोटेक्टिड हैं और इन सब को बचाने के ल बचाने के लिए और ज्यादा प्रेसा दिया जाए और दूसरा यह है कि आर्केलोजिकल सर्वेय ऑफ इंडिया को का जो चीफ है जो डारेक्टर जनरल होता है वो कोई I.E.S. का बाबू होने के बजाए कोई सीनियर आर्केलिगिस्ट होना जाए जो वहां देशकों से नहीं भेजा के लाए बाकी इसके बारे में फिर कभी मौका होगा तो बात करेंगा अब हमने अपना समय खतम कर दिया है तो जिन दोस्तों के सवानों का मैं जवाब नहीं दे पाया हूं उनसे माफी मांगता हूं और उम्मीद है फिर कभी मौका होगा तो जिन दोस्तों का बहुत बहुत चुक्रिया कि उन्होंने मुझको एक बात फिर आप सब लोगों से बात्चीब करने का मौका थे है तैंक यू झाल